एक्ट्रेस पायल रोत्रकी और पहलवान संग्रामसी सगाई के चार साल बाद जल्द ही शादी करने की तैयारी में है शंग्रामसी ने एक इंटर्व्यू में कहा है कि लगभग 6 साल सात रहने के बाद अपनी गर्फ्रेंड से इस बार के विंटर सीजन तक शादी रचाने की प्लैनिंग है उन्होंने कहा है कि हम लोग सगाई के एक साल के भीतर शादी करना चाहा रहे थे लेकिन बीजी सेड्यूल के चलते ऐसा नहीं हो सका और जिसकी वज़ा से शादी की प्लैनिंग बढ़ती ही चली गई यह सब कुछ तब होता है सही समय आता है लेकिन अब मुझे लगता है कि यह समय आ चुका है संग्रामसी ने आगे कहा कि मैं विंटर वेडिंग की प्लैनिंग कर रहा हूं और एक परिवाश शुरू करने में देरी नहीं करना चाहता पायल और संग्रामसी ने 2014 में सगाई की थी इंटर्व्यू में संग्राम ने यह भी बताया कि हाला कि पायल के पैरेंट्स काफी खुले विचार के हैं वे जानते हैं कि शादी के लिए रुका जा सकता है जबकि मेरी मा मेरी शादी के बारे में मुझसे हर दूसरे दिन पूस्ती रहती है इस वजह से मुझे नहीं लगता कि अब इसके लिए अधिक समय लेना चाहिए जबकि पायल हमेशा संग्राम के प्रती अच्छे इंसान होने की प्रसंसा करती आई है बता दे कि पायल रुहतगी ने साल 2000 में मिस इंडिया टूर्नामेंट में भाग लिया था और बाद में मिस इंडिया टूरिज्म वर्ल्ड प्रतियोगिता में भारत का प्रधिनीजित् आप भी मिला था कविज्यापनों में काम करने के बाद पायल रोहतगी को बॉली बुड में ये क्या हो रहा है फिल्म से डेब्यू करने का मौका मिला पायल ने प्लैंग रक्त 36 चाना टाउन और दिलकबड़ी जैसे फिल्मों में भी काम किया वही संग्राम को रियालिटी सो बिग बॉस में भी आने का मौका मिला था इतना ही नहीं दोनों ने साल 2015 में डांस रियालिटी सो नजबलिये में भाग लिया था लिए स्टारच के लिएर ने सेल्मों में भी cow अबड़ी जाओ रियालिटी सो रित।